हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। jyeshta maas mahatmya कथा आठवां अध्याय। सूत जी कहते हैं, महादेव जी से रंभा व्रत का वर्णन सुनकर पार्वती जी ने कहा, हे प्रभु, इस व्रत का पूर्ण फल क्या है और किसने पहले इस व्रत को किया, यह सब कृपा कर मुझे बताइए। तब महादेव बोले, त्रेता युग के पूर्ण होने पर किसी जगह धुर्जटी नाम का एक ब्राह्मण रहता था। वह ब्राह्मणों के कुल में पूजित, धनी और अनेक बंधुओं से युक्त था, परंतु संतानहीन होने से दुखी होकर महान नियम में स्थित होकर अनेक व्रत और दानों को करता था। इस प्रकार व्रत आदि करते हुए बहुत समय के पश्चात उसको एक मनोहर कन्या उत्पन्न हुई। अपनी कन्या को विवाह योग्य देखकर वह ब्राह्मण अपनी स्त्री के साथ विचार करने लगा कि इतनी सुंदर कन्या को किसको दें, इसके समान कोई वर दिखाई नहीं देता। ऐसा विचार कर वर देखने के लिए वह एक ग्राम से दूसरे ग्राम बहुत से नगरों में जाने के पश्चात राजाओं के मंडल में गया। अनेकों क्षेत्रों में जाकर जब उस ब्राह्मण श्रेष्ठ को कन्या के योग्य वर न मिला, तब वह शुद्धात्मा ऋषियों के तपोवन में प्रवेश कर गया। फिर एक दिन कौशिक ऋषि के आश्रम में उसने एक श्रेष्ठ ब्राह्मण को देखा। उसका नाम शिव शर्मा था। उसके माता-पिता नहीं थे। उसी का एक दूसरा प्रसिद्ध नाम रूप राशि भी था। समस्त भूमंडल में उसके जैसा रूपवान और कोई नहीं था। इसी कारण से ऋषियों ने उसका नाम रूप राशि रख दिया था। धुर्जटी ने उन ऋषियों के पास जाकर अपना आशय प्रकट किया। ऋषियों के द्वारा विवाह प्रस्ताव का अनुमोदन करने पर शिव शर्मा को साथ ले हर्ष से प्रफुल्लित होकर वह अपने नगर को आया और समस्त बहुजनों को एकत्रित करके कन्या का विवाह उसने शिव शर्मा के साथ कर दिया। पास ही में रहने के लिए उसको घर भी दिया, गोधन और अनेक प्रकार के भेंट दिए और दूसरे ब्राह्मणों को भी बहुत सी दक्षिणा दी। शिव शर्मा सहित सुशीला और गुणवती के साथ प्रपंच जनित अपूर्व सुख का आनंद करने लगा। जब कुछ समय बीत गया तब काल से प्रेरित वह शिव शर्मा ब्राह्मण समिधा के निमित्त वन को गया। उस वन में एक वृक्ष की छाया में बैठ गया। उसी समय शिव शर्मा को एक अजगर आकर निकल गया और किसी ने भी इस कार्य को नहीं देखा। सूर्यदेव भी अस्त हो गए थे। सूर्यास्त होने के बाद सास ससुर और स्त्री ने सेवकों को साथ लेकर मशाल जलाकर वन के समस्त स्थानों को देखा। सारी रात में लोग शिव शर्मा को खोजते रहे। सूर्योदय होने पर भी जब शिव शर्मा नहीं मिला तो वे निराश और दुखी होकर अपने घर चले आए। पतिव्रता गुणवती अपने पिता के घर में शोकाकुल होकर रहने लगी और नित्य देवताओं के पूजन में रत रहने लगी। किसी दिन देवयोग से वहां पर नारद जी आ गए। गुणवती जी ने विधिवत नारद जी का पूजन किया और बारंबार उनको प्रणाम करने लगी। इससे प्रसन्न होकर नारद जी ने गुणवती को व्रत का उपदेश दिया।
नारद जी कहने लगे, हे भद्रे, तुम ज्येष्ठ मास में पवित्र रंभा व्रत को करो और विधान भक्ति स्वरूप देव का पूजन करो। हे अनघे, अनन्य मन से जीवन पर्यंत इस व्रत को करो। हे ब्राह्मण, नारद जी बोले, तुम यदि इस व्रत के प्रभाव से विष्णु भगवान को पति रूप में पाकर स्थायी पद को प्राप्त हो जाओगी। इस प्रकार नारद जी के उपदेश से वनवासिनी गुणवती ने कदली वन लगाया। नारद जी के कहने के अनुसार उसने समस्त कर्मों को किया। इस प्रकार बहुत समय बीत जाने पर वृद्धावस्था को प्राप्त हो गई और उसी वन में उसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद विमान पर बैठकर वह स्वर्ग को गई। जन्मांतर में उस व्रत की पुण्य राशि से भगवान विष्णु की वल्लभा तुलसी हुई। भगवान विष्णु को तुलसी से अधिक और कोई प्रिय वस्तु नहीं है। हे ब्राह्मणों, इसी व्रत को श्री महादेव शिव की आज्ञा से पार्वती जी ने भी किया। इस व्रत के प्रभाव से पार्वती जी श्री महादेव शिव को अति प्रिय हुई। सूत जी कहते हैं, ज्येष्ठ मास के श्रेष्ठ महात्म को सुनकर प्रसन्न होकर ब्रह्म ऋषियों ने पुष्पों की माला और भूषणों से श्री सूत जी का पूजन किया। jyeshta maas mahatmya कथा आठवां अध्याय समाप्त। अब हम सुनेंगे jyeshta maas mahatmya कथा का नौवां अध्याय। विधि विधान से सूत जी का पूजन कर ऋषिगण कहने लगे, हे सूत जी, आगे भी आप ज्येष्ठ मास का महात्म और भी कहिए, क्योंकि इसको सुनने मात्र से ही मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है। सूत जी कहने लगे, इस मास में उपवास करने से भगवान विष्णु अत्यंत ही प्रसन्न होते हैं, इसीलिए इस मास में उपवास व्रत को करना चाहिए, क्योंकि मासोपवास व्रत एक लाख उपवास के समान होता है। एक मास तक उपवास करना, प्रातःकाल स्नान करना, जितेंद्रिय रहना, कंदमूल फल खाकर रहना, पृथ्वी पर शयन करना, किसी का बुरा ना सोचना, नित्य सोच आचार से युक्त रहना, सत्य वचन बोलना और प्रसन्न रहना चाहिए। कृष्ण पक्ष की एकम से लेकर त्रयोदशी तक मोह आलस्य को त्याग कर व्रत करना चाहिए। पूजा स्थान में बैठकर व्रत उपवास करके पूजन करना चाहिए। त्रयोदशी के दिन मंगल स्नान करना चाहिए। पूजा स्थान में बैठकर पुण्याहवाचन कर देवताओं का अधिवासन कर स्वर्ण, चांदी, तांबा, मिट्टी का घट स्थापित करें। उसमें पंचरत्न डालकर घट पर भगवान विष्णु की प्रतिमा को स्थापित करें। भगवान विष्णु की प्रतिमा शंख, चक्र और गदा से युक्त होनी चाहिए। लक्ष्मी जी गरुड़ की स्वर्ण से युक्त प्रतिमा हो। अपने गृह सूत्र के अनुसार प्रथम ब्रह्म आदि मंडल देवताओं की स्थापना करें। चार द्वार से शोभित पुष्पों का मंडप बनाएं। केले के स्तंभों से युक्त करें। विभिन्न प्रकार के तोरण से युक्त करें। मंडप के मध्य भाग में भगवान विष्णु को स्थापित कर अनेक उपचारों से पकवान, पायस, खांड, दही मिला भात, ऋतु के पुष्प, नारियल, फल, धूप, दीप, तांबुल, अन्य सुगंधित वस्तुओं से भगवान का पूजन करें। रात्रि में पुराणों की कथा श्रवण करें, जागरण करें और श्री हरि भक्तों से कीर्तन कराएं। गीत वादन, निर्घोष आदि से रात तक समय व्यतीत करें। प्रातःकाल होने पर नदी में स्नान करें। नित्य नियम करके ब्राह्मणों का अनुमोदन कर पांच ब्राह्मणों को ऋत्विजों का वरण करें। उनका वस्त्र और आभूषणों से पूजन करें। कुंड या वेदी में अग्नि स्थापन कर विधि पूर्वक हवन कराएं। पुरुष सूक्त के मंत्रों से सोलह आहुतियां दें। शर्करा, घृत, तिल, खीर की 108 आहुतियां मंत्रों से दें। हवन के पश्चात पूर्ण आहुति कर शेष हवन को समाप्त करें। ऋषियों को दक्षिणा और गौ का दान दें। छाता व जूता का दान करें। दस प्रकार के जो दान हैं वह सब दें और अपनी शक्ति के अनुसार ब्राह्मणों को भोजन कराएं। उनके पश्चात उन्हें दक्षिणा देकर प्रसन्न करें। दो वस्त्रों से भूषित जो भगवान विष्णु की प्रतिमा है वह अन्य गुरु को मंत्र पढ़कर दे दें। प्रतिमा का दान करते समय कहें, हे केशव भगवान, आप इस प्रतिमा को ग्रहण करें। देने और लेने वाले दोनों का उद्धार करता केशव भगवान ही हैं। ऐसे केशव भगवान को नमस्कार है। यह कहकर दक्षिणा सहित भगवान विष्णु की प्रतिमा कुटुंबी और श्रोत्रिय श्रेष्ठ ब्राह्मणों को देकर व्रत का पारणा करें। जो मनुष्य जगती तल में इस दुर्लभ व्रत को करते हैं, वे शोक और मोह से छूटकर अवश्य ही मनोवांछित फल प्राप्त करते हैं। इस व्रत को तेरह वर्ष पर्यंत करके व्रत की संपूर्ण सिद्धि के लिए अति दुर्लभ उद्यापन भी करें। सपत्नीक तेरह ब्राह्मणों को निमंत्रित कर उनका वस्त्र आभूषणों से पूजन करें, तेरह गौओं का दान करें, जो कि वस्त्र आभूषण और वस्त्रों से युक्त हों, बलवान और दूध देने वाली हों। गौओं के साथ यथाशक्ति दक्षिणा देकर ब्राह्मणों को भूयसी दक्षिणा दें। अपनी प्रवृत्ति के अनुसार पूर्वोक्ति हवन आदि कर्म करें। श्रेष्ठ विष्णु के व्रत में किसी भी प्रकार की कंजूसी ना करें। यथाशक्ति जो भी कुछ किया जाता है वह सब सफल होता है और जो दंभिक और षष्ठ है उन सब का किया हुआ निष्फल चला जाता है। इसीलिए सभी उपायों से अपनी शक्ति के अनुसार श्री विष्णु भगवान का पूजन करें। ज्येष्ठ मास महात्म्य कथा नौवां अध्याय समाप्त। हरे कृष्णा, राधे राधे।